आज Flora's Kitchen में हम बनाएंगे आलू की एकदम शाही सब्जी, जो आपने कभी बनाई भी नहीं होगी और कभी खाई भी नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, अभी आम की सीज़न चल रही है, आम के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है, आलू की सूखी सब्जी। तो मैंने कुछ शाही अंदाज़ दिया है, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस गर्मियों में आम रस के साथ बहुत ही अच्छी लगेगी। आम रस, पूरी और ये सब्जी, या तो रोटी के साथ भी आप खा सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है। आपको आलू को किस तरह से काटना है मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। ऐसे लंबे पीस में काटना है। सबसे पहले क्या करना है कि आपको एक आलू लेना है। आलू मैंने सारे धो लिए अच्छी तरह से, नए वाले आलू है। इसको दो फाड़े में इस तरह से काटना है और इसके भी दो पीस करने हैं इस तरह से। इस तरह से करने के बाद आप लंबा लंबा काट लीजिए इस तरह से, तो आपके जो है एक सरीखे पीस जो है बन के तैयार हो जाएंगे। जैसे फ्रेंच फ्राइज़ बनाते हैं उस तरह के रेडी हो जाएंगे। तो इस तरह से आपको सारे आलू को इस तरह से कट करना है ताकि आप आसानी से फ्रेंच फ्राइज़ वाली शाही alu ki sabji बना सकें। तो यहाँ पर मैंने सारा रेडी कर दिया है फ्रेंड्स। अब मैं इसको फ्राई करूँगी। तो मैंने तेल गरम करने रख दिया है। अब हम फ्राई करेंगे आलू को इसके अंदर। तो गैस मैंने मीडियम रखा हुआ है। अब आलू धीरे-धीरे करके alu chips है उसके अंदर डालेंगे और इसको फ्राई करेंगे। तो आपको एकदम तेज़ गैस नहीं रखना है, स्लो मीडियम पर ही आपको फ्राई करना है ताकि आलू जो है अच्छी तरह से पक जाए। आप जब ये आलू फ्राई करते हो ना, तो इसके साथ एक टिप्स है मैं आपको शेयर करती हूँ। जब भी आप आलू फ्राई करो ये सब्जी बनाने के लिए, तब आप ऊपर से थोड़ा सा नमक इस पर स्प्रिंकल कर दो ताकि नमक जो है वो तेल के साथ मिक्स होके आलू के अंदर चला जाए और इसका टेस्ट है अंदर से भी आए नमक का, तो आपको खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा टेस्ट इसका। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आपको फ्राई करना है। आप सब जानते ही हैं कि गर्मियों में सब्जियों का बहुत ही प्रॉब्लम होता है, सब्जियां अच्छी मिलती नहीं हैं या तो फिर खाने में भी अच्छी नहीं लगती, इसका टेस्ट भी नहीं आता। पर अगर आप इस तरह से alu ki sabji बनाएंगे वैरायटी में, आपको, आपकी फैमिली को और बच्चों को भी बहुत ही पसंद आने वाला है। ये लगभग हमारा फ्राई हो चुका है आलू, हम इसको तेल से बाहर निकाल देंगे। अगर आप बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी ये सब्ज़ी बना के दोगे तो बच्चे बहुत चाव से खाएंगे। तो आपको टिफ़िन बॉक्स के लिए भी एक नया आइडिया मिल गया, आप बच्चों को दे सकते हैं और बच्चे बहुत ही मन से खा लेंगे और डब्बा फिनिश करके आएंगे। अगर आप इस गर्मियों में ट्रैवल भी प्लान कर रहे हो ना, तो ट्रैवल के लिए भी ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी रहती है, क्योंकि हमने फ्राई कर दी है तो ये ख़राब नहीं होगी, बारह घंटे तक ऐसे ही सब्ज़ी रहेगी। तो आप सफ़र में भी इसको ले जा सकते हो और थेपले या पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हो सब्ज़ी। तो फ्रेंड, हमने दूसरी बार नमक नहीं डाला है, हमने एक ही बार नमक डाला था, दूसरी बार डालने की ज़रूरत नहीं है। हम उसको भी ऐसे ही फ्राई करेंगे जैसे आगे आलू हमने फ्राई किए हैं, इस तरह से ही हम फ्राई करेंगे। तो इसको पूरा फ्राई होने देते हैं हम। तो ये लगभग हमारा फ्राई होने आया है। तो अब इसको धीरे से हम निकाल देंगे एक प्लेट के अंदर।
तो इस तरह से छान के पूरा प्लेट के अंदर निकाल देंगे। इस तरह से हम सारे आलू जो है तेल से बाहर निकाल देंगे। तो ये हमारे आलू सारे निकल चुके हैं। तो हमारे पास एक्स्ट्रा तेल है कढ़ाई के अंदर, वो हम कम कर देंगे और इसी कढ़ाई में हम इसका छौंक लगाएंगे सब्जी का। तो ये हमारी जो है आलू सारे फ्राई हो चुके हैं। अब इसी कढ़ाई के अंदर हम चौक लगाएंगे। तो सबसे पहले हम ज़ीरा डालेंगे। तो यहाँ दो टेबलस्पून जितना मैंने ऑयल रखा हुआ था, उसी के अंदर हम हींग डाल देंगे और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट है वो डाल देंगे। यहाँ पर मैंने थोड़े से काजू और किशमिश लिए हैं, इसको अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे और गैस जो है एकदम स्लो रखेंगे इसका। अब इसके अंदर हम डालेंगे टेस्ट बढ़ाने के लिए सीसम सीड, जिससे लुक भी बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो हम इसके अंदर सफ़ेद तिल है वो ऐड करेंगे और इसको है ना अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा लगभग मिक्स हो चुका है। अब क्या करना है, जो हमने फ्राई किए थे आलू वो सारे इस कढ़ाई में हम ऐड कर देंगे। तो आपको सारे ऐड कर देने हैं इस तरह से। तो ऐड होने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जो हमारे ड्राई फ्रूट और सीसम सीड है ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए आपस में। तो इस तरह से आपको मिक्स करना है। मिक्स होने के बाद आगे जो है रेगुलर मसाले हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो घर के जो मसाले होते हैं वही वाले यूज़ कर रही हूँ। तो इसके अंदर मैं डालूँगी हल्दी पाउडर। उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर आप तीखा भी डाल सकते हैं और कश्मीरी लाल मिर्च है वो डाल सकते हैं। मैं दोनों आधा आधा डाल रही हूँ, जिससे टेस्ट भी आए और कलर भी बहुत ही अच्छा आए। उसके बाद दो टेबल स्पून है वो धनिया पाउडर है, धनिया जीरा पाउडर वो ऐड कर दिया है। और उसी के साथ थोड़ा सा गरम मसाला, जिससे टेस्ट भी बहुत बढ़िया आए। अब टेस्ट अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे। आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक इसके अंदर डाल दीजिए और उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो अब सारी सब्जी को हम मिक्स कर देंगे आपस में, ताकि मसाले हैं आपस में अच्छी तरह से चिपक जाए सब्जी के अंदर और इसका टेस्ट जो है बहुत ही बढ़िया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी शाही अंदाज में हमारी alu ki sabji बनके तैयार हो गई। देखते ही खाने का मन कर गया है ना फ्रेंड्स, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब आखिरी में सब्जी के ऊपर पड़ेगा हरा धनिया। तो यहाँ पर मैं ढेर सारा हरा धनिया ऐड करूँगी। हरा धनिया डालने के बाद अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना यमी लुक आ रहा है, बहुत ही टेस्टी लग रही है सब्जी। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, धनिया भी आपस में अच्छी तरह से मिल जाए। तो देखिए हमारी झटपट और एकदम शाही अंदाज में alu ki sabji बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कर देना। अगर मेरे चैनल पर पहली बार हो तो इसको सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन सारे ऑल कर दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप मेरे से कनेक्ट हो सको। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, आप वहां से जाके फॉलो कर सकते हैं। तो मैं फ्लोरा आपसे फिर मिलूंगी अगले मंगलवार को एक नई इजी और हेल्दी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.